dunki को सबसे पहले 21 दिसंबर 2023 को विदेशी बाजारों में नाटकीय रूप से रिलीज किया जाना है। इसे एक दिन बाद भारत में सालार पार्ट एक सीजफायर के साथ रिलीज किया जाना है। फिल्म को 2024 तक स्थगित करने की अफवाह थी, जिसका खान ने जवान 2023 के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खंडन किया था। dunki का वितरण पेन मरुधर एंटरटेनमेंट द्वारा किया जाएगा। इसे यशराज फिल्म्स द्वारा उत्तरी अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम सहित विदेशी बाजारों में वितरित किया जाएगा। फिल्म के अंतर्राष्ट्रीय गैरनाटकीय वितरण अधिकार 230 रुपये करोड़ में बेचे गए, जबकि घरेलू गैरनाटकीय स्ट्रीमिंग अधिकार जियो सिनेमा द्वारा 155 रुपये करोड़ में हासिल किए गए। फिल्म का टीजर dunki drop एक शीर्षक से 2 नवंबर 2023 को खान के अट्ठावनवें जन्मदिन के अवसर पर जारी किया गया था। इसमें छह ड्रॉप्स होंगी और एक के बाद एक रिलीज होंगी। dunki एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो गधे की उड़ान नामक अवैध आप्रवासन तकनीक पर आधारित है। इसका निर्देशन राजकुमार हिरानी ने किया है, जिन्होंने अभिजात जोशी और कनिका ढिल्लों के साथ पटकथा लिखी है। रेड चिलीज एंटरटेनमेंट और जियो स्टूडियोज के बैनर तले निर्मित इसमें Shahrukh Khan, Taapsee Pannu, विक्की कौशल और बोमन ईरानी हैं। मुकेश छाबड़ा कास्टिंग डायरेक्टर थे। Taapsee Pannu को जनवरी 2021 में मुख्य महिला भूमिका के रूप में चुना गया, जो खान के साथ उनका पहला सहयोग था। विक्की कौशल, बोमन ईरानी, दिया मिर्जा और सतीश शाह अक्टूबर 2022 में कलाकारों में शामिल हुए। फिल्मा ने मुख्य फोटोग्राफी सितंबर 2021 में शुरू हुई। पहला शेड्यूल मुंबई में शुरू हुआ और खान ने अप्रैल 2022 में अपने दृश्यों का फिल्मांकन शुरू किया। फिल्मांकन जुलाई 2022 में बुडापेस्ट और लंदन में हुआ और पूरा हो गया। महीने बाद खान की विशेषता वाला एक बाइक अनुक्रम अक्टूबर 2022 में मुंबई में फिल्माया गया था। नवंबर 2022 में सऊदी अरब में 12 दिवसीय कार्यक्रम हुआ, जिसमें जेद्दा और नेओम स्थान शामिल थे। दिसंबर 2022 में जबलपुर, मध्य प्रदेश में तीन दिवसीय कार्यक्रम हुआ। जनवरी 2023 में खान की विशेषता वाला अंडरवाटर सीक्वेंस मुंबई में फिल्माया गया था। इस बीच खान, जो एक अन्य प्रोजेक्ट जवान के लिए भी काम कर रहे थे, ने अप्रैल 2023 में अपनी शूटिंग पूरी की उसी महीने टीम चार दिवसीय कार्यक्रम के लिए कश्मीर चली गई, जो श्रीनगर, पंपोर, सोनमर्ग सहित थजवास ग्लेशियर और पुलवामा में हुई। गणेश आचार्य द्वारा कोरियोग्राफ किया गया एक गीत अनुक्रम कश्मीर में फिल्माया गया था।